हेलो दोस्तों, welcome back free circuit lab में आपको स्वागत करता हूं। दोस्तों वोल्टेज रेगुलेटर्स ये हम सभी कभी ना कभी यूज किए होंगे एक वोल्टेज से दूसरी वोल्टेज में कन्वर्ट करने के लिए। तो ये सब होता है एल एम अठहत्तर जीरो पाँच, अठहत्तर जीरो नौ, अठहत्तर बारह, ये सब सीरीज में रहती है और ये सब एक हायर वोल्टेज से लोअर वोल्टेज में कन्वर्ट करती है। इसका एक डिसएडवांटेज ये है कि ये जो है हीट होती है, क्योंकि हायर वोल्टेज में इनपुट लेके लोअर वोल्टेज में सेम एम्पियर आउटपुट करता है तो बाकी जो वोल्टेज है यानी बाकी जो पावर है वो वेस्ट कर देता है हीट के फॉर्म में, तो इसलिए इसके साथ हीट सिंक जरूरत पड़ती है। लेकिन एक और बोर्ड अवेलेबल है मार्केट में जो है हीट सिंक की ज़रूरत नहीं पड़ता इसके साथ। ये जो है इनपुट में हाई वोल्टेज लो एम्पियर लेता है और आउटपुट में low voltage high ampere provide करता है। भाई ये क्या जादू है, ये एम्पियर कैसे बढ़ा रहा है, तो यही आज हम लोग इस वीडियो में दिखाएंगे। और इस तरह की जो मॉड्यूल्स होता है स्विचिंग रेगुलेटर्स यानी DC to DC converter या फिर बाक और boost converter, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। ये कैसे काम करता है, मतलब कि इसके अंदर जो कोर कॉन्सेप्ट है इसका सिस्टम कैसे काम करती है, क्यों ये वोल्टेज को कन्वर्ट कर पा रहा है, इसी को हम लोग देखेंगे। दोस्तों ये सब module only voltage step down का नहीं, स्टेप अप का भी आता है। देखिए ये चार वोल्ट इनपुट ले रहा है और आउटपुट में दे रहा है बारह वोल्ट। और दोस्तों Step Down का मॉड्यूल जो है ये देखिए, ये मॉड्यूल 19 वोल्ट इनपुट में ले रही है और आउटपुट में हमें दे रहा है तीन वोल्ट। तो इस तरह की ये कोई भी वोल्टेज इनपुट लेके कोई भी वोल्टेज आउटपुट कर सकता है इसका रेंज के अंदर। और एक कमाल की बात यह है कि इस वोल्टेज को आप अपनी मर्जी कितना भी चाहे एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए मैंने इस वोल्टेज को एडजस्ट कर रहा हूँ और देखिए यहाँ पर चार वोल्ट इनपुट में दिया हुआ है और इसको आप लोग बढ़ाते जाएंगे तो हाईएस्ट कितना वोल्ट तक जा सकती है। ये देखिए ये हाईएस्ट 28 वोल्ट तक चला गया। तो चार वोल्ट इनपुट लेके 28 वोल्ट आउटपुट दे दिया। तो ये भी एक जादू की तरह ही लग रहा है ना। लेकिन यहाँ पर दोस्तों इनपुट में ये एम्पियर ज़्यादा लगा, आउटपुट में एम्पियर कम लगेगा, क्योंकि ये जो है वोल्टेज को बढ़ा दिया। तो ये पावर को बूस्ट नहीं करता बस, यानी वोल्टेज को या फिर करंट को ये बूस्ट कर सकता है। तो ये वोल्टेज को डाउन करेगा तो करंट बूस्ट करेगा, वोल्टेज को हाई करेगा मतलब बूस्ट करेगा तो करंट को ये डाउन करेगा। तो इस तरह से ये काम करता है, पावर बूस्ट नहीं करता है। अब चलिए देखते हैं क्या क्या कंपोनेंट्स यहाँ पर हमें मिलता है। ये कन्वर्टर जो है ये buck converter है, यहाँ से इनपुट होती है वोल्टेज, तो पहले ही आपको एक कैपेसिटर मिल जाता है। ये कैपेसिटर जो है इनपुट वोल्टेज स्टोर करता है। उसके बाद ये आईसी जो है इसका सारा काम करता है, इसके अंदर ही सारे ट्रांजिस्टर और सारे ड्राइवर वगैरह है आईसी के अंदर। और यहाँ पर आपको एक कॉयल मिलता है जिसके अंदर वोल्टेज कन्वर्जन होती है, ये वोल्टेज एडजस्ट करने के लिए। और आउटपुट में फाइनली एक कैपेसिटर मिल रहा है आउटपुट को स्टेबल करने के लिए। और यहाँ पर एक शॉटकी डायोड है, ये क्यों आपको सर्किट में पता चलेगा। और बाकी कुछ एडिशनल कंपोनेंट्स, बस यही है। और दोस्तों boost converter भी दिखने में सेम है और कंपोनेंट्स भी लगभग सेम तरह ही है, लेकिन इसका सर्किट थोड़ा सा अलग है। तो यही अब हम लोग देखेंगे कैसे ये सब काम करती है। और दोस्तों अलग तरह की boost converter भी आता है, दिखने में अलग हो सकती है, लेकिन इसका जो कोर कॉन्सेप्ट मतलब कि इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल ये सेम रहती है।
तो भाई साहब चलिए देखते हैं कि एक buck converter कैसे काम करती है। तो हम पहले एक कैपेसिटर ले लेते हैं। हम सभी जानते हैं कैपेसिटर में एनर्जी स्टोर रहती है, मतलब कि वोल्टेज स्टोर रहती है। तो एक बैटरी ले लेते हैं इसमें वोल्टेज देने के लिए, और एक हम लोग स्विच ले लेंगे ताकि वो वोल्टेज को हम लोग ऑन या ऑफ कर सके। इसी तरीके से buck converter काम करती है। अब देखिए मैंने स्विच, कैपेसिटर और बैटरी को लगा दिया। अब इसके साथ एक रजिस्टर लगा देंगे ताकि जो कैपेसिटर के चार्ज है वो आउटपुट में थोड़ा थोड़ा सा खर्च होता रहे। ओके, अब बैटरी के वोल्टेज हम लोग टेन वोल्ट कर देते हैं। अब अगर हम लोग इस इस पॉइंट की वोल्टेज को चेक करें, डिस्प्ले करें, तो देखिए इसको हम लोग प्ले करेंगे तो ऊपर में यहाँ पर ये वोल्टेज जो है डिस्प्ले हो रही है। अब देखिए इस स्विच को जैसे ही मैं दबाता हूँ तो वोल्टेज जो है तुरंत टेन वोल्ट पे पहुँच जाती है। फिर दोस्तों ये धीरे धीरे इस रजिस्टर के कारण धीरे धीरे डिस्चार्ज हो रही है। फिर से हम लोग दबाते हैं तो फुल ये टेन वोल्ट पे पहुंच जाती है। तो इस तरीके से हम लोग एक वोल्टेज रेगुलेटर नहीं बना सकते हैं, क्योंकि ये जो वोल्टेज है ये मिडिल की कोई वोल्टेज में नहीं रह रहा है, टेन वोल्ट में ये डायरेक्ट पहुंच जाती है। तो अगर हम लोग इसके साथ एक रजिस्टर ऐड कर दे स्विच से पहले, अब अगर हम लोग इस चीज़ को प्ले करें तो देखिए ये धीरे धीरे जो है वोल्टेज बढ़ रहा है, मतलब कि वोल्टेज बढ़ने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है और वोल्टेज घटने में भी टाइम लग रहा है क्योंकि यहाँ पर रजिस्टर है। फिर इस स्विच को हम लोग एक एक बार प्रेस करते हैं तो देखिए इसको मिडिल की कोई वोल्टेज में रखना पॉसिबल है। देखिए तो मैं यहाँ पर देखिए टू वोल्ट में मेंटेन कर रहा हूँ स्विच को, एक एक बार दबा रहा हूँ, छोड़ रहा हूँ, तो ये टू और टू पॉइंट फाइव के बीच ये रह रहा है। तो इस तरीके से हम लोग एक ड्राइवर सर्किट ऐसा बना सकते हैं जो कि इसको मिडिल की कोई वोल्टेज में सेट करेगा। तो ज़्यादा टाइम के लिए अगर स्विच को दबा के रखते हैं तो ज़्यादा वोल्टेज पैदा होगी आउटपुट में, कैपेसिटर में, और अगर स्विच को तुरंत तुरंत छोड़ दिया जाए तो ये कम वोल्टेज बनाएगा आउटपुट में। तो इस तरीके से काम तो चलेगा एक buck converter जैसा, लेकिन यहाँ पर जो रजिस्टर है ये हीट होगा, क्योंकि रजिस्टर जो है इसके अंदर करंट जाने से ये हीट होती है तो ये पावर लॉस करेगा। तो इसलिए रजिस्टर को एक ऐसा कंपोनेंट से हमें रिप्लेस करना पड़ेगा जो पावर लॉस नहीं करता है। तो ऐसा ही एक कंपोनेंट है इंडक्टर। तो इस जगह पर रजिस्टर को इंडक्टर देके मैंने रिप्लेस कर दिया। आप देखिए ये सेम इफेक्ट हमें देखने को मिल रहा है। स्विच को दबाते हैं तो धीरे धीरे वोल्टेज बढ़ रहा है, तो ये सेम इफेक्ट हमें मिल रहा है, लेकिन ये इंडक्टर जो है पावर लॉस नहीं करता है, क्योंकि जब हम लोग स्विच को दबाते हैं तो इंडक्टर के अंदर एनर्जी स्टोर हो गया, तो वो जो एनर्जी है इंडक्टर के अंदर मैग्नेटिक फील्ड के रूप में संचय होती है। फिर जब हम लोग स्विच को छोड़ देते हैं तो ये मैग्नेटिक फील्ड कोलैप्स होने लगती है और इस इंडक्टर में उल्टा पोलैरिटी में वोल्टेज जनरेट होती है। तो वो वोल्टेज अभी तक हमने काम में लगा नहीं पाया। देखिए मैंने स्विच को जब भी छोड़ूंगा तो इसके अंदर जो है वोल्टेज देखिए यहाँ पर नीचे माइनस फिफ्टी वोल्ट वोल्टेज मिल गया था। देखिए तो इस तरीके से इंडक्टर को छोड़ने से देखिए नीचे एक स्पाइक दिखा रहा है, नीचे और ऊपर में देखिए वोल्टेज की स्पाइक ये बहुत ही ज़्यादा हो रहा है एक सौ डेढ़ सौ वोल्ट तक। तो इस स्पाइक को अगर हम लोग यूज करें तो ये जो है कैपेसिटर को चार्ज करेगा। इस वोल्टेज को यूज करके कैपेसिटर को चार्ज करना है। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, जस्ट एक डायोड लगा देंगे उल्टा बायस में। तो यहाँ पर एक डायोड मैंने ले लिया, इसको उल्टा करके हम लोग लगा देंगे। अब देखिए मैंने स्विच और इंडक्टर का पोजीशन को जस्ट चेंज कर दिया और यहाँ पर एक डायोड लगा दिया। अब क्या होता है देखिए, तो देखिए इस वाले स्विच को कनेक्ट करते हैं तो धीरे धीरे वोल्टेज बढ़ने लगता है। फिर जब स्विच को खोल देते हैं तो इस इंडक्टर के कारण देखिए इस लूप में करंट फ्लो जारी रह रहा है। तो यही इंडक्टर जो है उस टाइम पे आपका इस वाले लोड को चला रहा है। देखिए स्विच को खोल दिया, अब ये बैटरी डिस्कनेक्टेड है लेकिन इंडक्टर से ड्राइव हो रहा है ये लोड। देखिए फिर से दिखाता हूँ, स्विच चालू है, अब इंडक्टर चार्ज हो रही है, ये धीरे धीरे बढ़ रहा है। मतलब कि जो एनर्जी इंडक्टर के अंदर स्टोर हो रही है इस स्विच को खोल देने के बाद वो एनर्जी जो है इंडक्टर इसमें भर रहा है और लोड को भी चला रहा है। तो इसी तरीके से ये इंडक्टर और कैपेसिटर दोनों मिलके लोड को चलाता है। इस तरीके से buck converter काम करती है। मतलब कि जो स्विच है वो buck converter के आईसी के अंदर है, वो जो है इस काम को कर रहा है, ये इंडक्टर को चार्ज और डिस्चार्ज कर रहा है। इंडक्टर को एक बार कनेक्ट करके ये स्विच को छोड़ देता है, फिर ये इंडक्टर खुद ही करंट सप्लाई करता है और ये कैपेसिटर ये भी करंट सप्लाई करता है लोड को ड्राइव करने के लिए। और जो है आउटपुट में कितना वोल्टेज आया वो देखने के लिए एक फीडबैक मैकेनिज्म है, वो उसकी ड्राइवर आईसी के अंदर ही है। वो फीडबैक क्या करती है, आउटपुट की वोल्टेज को ये चेक करता रहता है और उसके अकॉर्डिंग इस स्विच को ऑन ऑफ ऑन ऑफ करता रहता है, कब कितना ऑन करना चाहिए। तो इसी तरीके से ये buck converter काम करती है। अब चलिए देखते हैं boost converter की तरफ। दोस्तों boost converter समझने से पहले एक थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट कर लिया जाए। यहाँ पर एक बैटरी है, एक इंडक्टर है यानी कॉयल और एक स्विच है। तो हम लोग स्विच से कॉयल को बैटरी के साथ शॉर्ट करेंगे तो क्या होता है देखिए। तो जैसे ही हम लोग इसको प्ले करके स्विच को शॉर्ट करते हैं तो ये जो है एरर दिखाता है, मतलब कि ये जो वोल्टेज सोर्स है ये शॉर्ट हो चुकी है, तो ये सॉफ्टवेयर में एरर दिखा रहा है। इसलिए हम लोग क्या करेंगे, इंडक्टर के साथ एक सीरीज रेजिस्टेंस लगा देंगे, जो कि कॉयल के रेजिस्टेंस होता है नॉर्मली, वही लगाएंगे। तो हाफ ओम एक रेजिस्टेंस लगा देते हैं तो ये सॉफ्टवेयर काम करने लगेगा। इसलिए हम लोग यहाँ पर हाफ ओम एक रेजिस्टेंस लगा दिया। अब देखिए काम क्या होती है, जब हम लोग इस चीज़ को प्ले करके इस स्विच को दबाते हैं तो जो है यहाँ पर वोल्टेज जीरो हो जाती है इंडक्टर की इस वाले पॉइंट में, देखिए जीरो वोल्ट। और जैसे ही इसको हम लोग छोड़ देते हैं स्विच को तो देखिए ये वोल्टेज जो है बहुत ही ज़्यादा हाई स्पाइक दे दिया, देखिए 1.5 किलो वोल्ट। फिर से दिखाता हूँ, देखिए स्विच को दबाया फिर छोड़ दिया, देखिए ये जो स्पाइक है वोल्टेज की ये बहुत ही हाई वोल्टेज तक जा रही है, देखिए 200 वोल्ट तक चला गया। तो इस तरीके से इसी स्पाइक को हम लोग काम में लेते हैं और हम लोग इसी से boost converter बनाते हैं। देखिए कितना ज़्यादा वोल्टेज में ये स्पाइक मार रहा है। तो ये क्यों मार रहा है, क्योंकि ये जो इंडक्टर है इस स्विच को जब दबा रहे हैं तो इस इंडक्टर के अंदर मैग्नेटिक फील्ड के रूप में एनर्जी स्टोर हो रही है, मतलब कि इसका जो कोर है ये मैग्नेटाइज्ड हो जा, जा रही है। उसके बाद जैसे आप लोग इसको छोड़ दिया तो वो मैग्नेट जो है मैग्नेटाइजेशन वो कोलैप्स होने लगती है। तो इसका कॉयल को लगता है इसके पास से कोई मैग्नेट दूर भाग रहा है, तो ये एक जनरेटर के फॉर्म में, मतलब कॉयल और मैग्नेट के अंदर जो मोशन होती है उसके फॉर्म में ये जो है वोल्टेज जनरेट करती है। और वो वोल्टेज का जो पोलैरिटी है वो उल्टा पोलैरिटी में होती है, मतलब कि पहले हम लोग प्लस इस तरफ दिया था और जो है ये इंडक्टर का इस वाली तरफ प्लस था और माइनस जो है इस स्विच के अंदर से इस, इस तरफ था। और जब ये उल्टा स्पाइक मारेगा, मतलब बैक स्पाइक मारेगा, तो क्या होगा, ये जो प्लस माइनस है वो मतलब उल्टा हो जाएगी, प्लस इस तरफ आ जाएगी, माइनस इस तरफ आ जाएगी। तो ये दो बैटरी सीरीज के तरह काम करेगा। यहाँ पर 10 वोल्ट इसको मिल गया, उसके बाद ये माइनस इंडक्टर का यहाँ पर और प्लस यहाँ पर, तो ये जो है दो बैटरी सीरीज में है, इस तरह की एक इफेक्ट दिखाएगा। फिर यहाँ पर इस जगह की वोल्टेज को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देगा। देखिए तो इस तरह से जो है इस स्पाइक को हम लोग अगर यूज करते हैं एक डायोड और एक कैपेसिटर के मदद से, तो इस चीज़ को हम लोग यूज कर सकते हैं as a voltage step up circuit. Okay, और इस कैपेसिटर को डिस्चार्ज करने के लिए एक लोड लगा देते हैं, मतलब कि जो हम लोग यूज करते हैं आउटपुट में कैपेसिटर के वोल्टेज को, तो इस तरह के सिस्टम बनता है। आप देखिए ये सर्किट कैसे काम कर रहा है। ये देखिए, जैसे ही मैं इस वोल्टेज को स्विच को दबा के छोड़ रहा हूँ तो ये जो है इसका वोल्टेज को बढ़ा दे रहा है। ये देखिए स्विच को छोड़ता हूँ तो ये देखिए वोल्टेज जो है 20-30 वोल्ट तक चली जाती है। ये देखिए वोल्टेज जो है 10 वोल्ट से काफ़ी ज़्यादा ऊपर हो चुका है और यहाँ पर बैटरी में देखिए 10 वोल्ट है। तो इस तरीके से ये चीज़ जो है काम करता है boost converter. देखिए 15 वोल्ट तक चला गया। तो इस तरीके से boost converter काम करते हैं। बहुत ही हाई फ्रिक्वेंसी में ऐसा ऐसा एक स्विच यानी ट्रांजिस्टर को ऑन ऑफ ऑन ऑफ अगर किया जाए ठीक तरीके से, तो इस तरीके से वोल्टेज जो है बूस्ट हो जाती है। तो इसी तरीके से boost converter काम करती है। उसमें क्या होता है, आईसी के अंदर एक ट्रांजिस्टर है जो स्विचिंग का काम करता है, वो आईसी के अंदर ही बना हुआ है और वो इस तरीके से लगा हुआ है। और आउटपुट की जो वोल्टेज है वो एक फीडबैक नेटवर्क में सेंस हो रही है आउटपुट की वोल्टेज। तो वो वोल्टेज जितना आप लोग सेट किया उतना अगर आ गया तो ये इस स्विच को बंद करता है। तो इस तरीके से ये काम करता है। तो इस तरीके से स्विच को ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके ये एक ड्यूटी साइकिल बनाता है, फिर जो है आपका वोल्टेज को बूस्ट कर देता है।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया, इस वीडियो से कुछ ना कुछ नॉलेज आपको मिला होगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल का और भी वीडियो देखिए, अगर वो वीडियो पसंद आता है तो इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों thank you for watching, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में with fresh and new idea.